हेलो फ्रेंट्स आपने देखा होगा कि कई बार हम अपनी हाइट को लेकर काफी ज्यादा चिंतित रहते हैं कि हमारी हाइट सही तरीके से ग्रो कर पाएगी या नहीं कर पाएगी सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि हमारी हाइट बढ़ने के पीछे कितने कारण होते हैं दोस्तो हमारी हाइट बढ़ने के पीछे साइंटिफिक और जेनिटिक दोरो ही कारण होते हैं जेनिटिक यानि कि हमारे माता पिता से हुआ हुए कारण अगर आपके माता-पिता लंबी हाइट वाले हैं तो यकीनल ये probability ज्यादा बढ़ जाती है कि आपकी हाइट भी लंबी होगी वैसे तो कई cases में ये भी देखा गया है कि माता-पिता की हाइट लंबी होने के बावजूद भी बच्चों की हाइट उतनी लंबी नहीं होती है लेकिन उस शीष पर पहुँचने के लिए और अपनी हाइट को लंबा करने के लिए आपको भी अपनी तरफ से एफर्ट लगाने की जरुवत है आपने अकसर देखा होगा कि स्कूल के अंदर जब भी स्पोर्स प्ले कराये जाते हैं तो बच्चों को सबसे ज्यादा कहा जाता है कि उन सारे स्पोर्स के अंदर जरूर पार्टिसिपेट करें ताकि उनकी हाइट सही तरीके से बढ़ सके लेकिन जो लोग बिलकुल भी स्पोर्स केलना पसंद नहीं करते हैं एक ही कोने में बैटे रहते हैं उनकी हाइट सही तरीके से ग्रो नहीं कर पाती है और ये चीज़े हमें छोटी उम्र में बिलकुल भी मैटर नहीं करती हैं लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होने लगते हैं और दूसरों को अपने सामने अपने से ज्यादा हाइट का देखने लगते हैं तब ये चीज हमारे मेर में बहुत ज्यादा घर कर जाती है इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपनी हाइट को 20 के उम्रे के बाद भी किस तरीके से बढ़ा सकते हैं दोस्तों जेनिटिकली तो आपका अब हाइट बढ़ाना पॉसिबल नहीं है लेकिर आप चाहें तो कुछ कोशिश करके अपनी हाइट के अंदर थोड़ से इंचिस और एड़ कर सकते हैं जैसे कि आप सबसे पहले तो कसित करना शुरू करें आपको बहुत ज्यादा हार्ड वर्काउट करने की ज़रत नहीं है किसी पोल पर लटकना, स्केपिंग याने की रसी कूदना या फिर तैरना ये तीनों चीजे एक ऐसी exercise हैं जो आपकी height को बढ़ाने के लिए और body को flexible बनाने के लिए काफी अच्छी मानी जाती है इसी के साथ साथ आपको कुछ ऐसे exercise भी करने चाहिए जो आपकी body की movement को बहतर बनाए आपके posture को बहतर बनाए और आपकी height बढ़ाने के लिए आपकी मदद करें इतना ही नहीं ही, अगर आप सोच रहे हैं कि दिन में केवल 4-5 घंटे सो कर ही आप अपनी नेन पूरी करने के और बाकी के साथ समय आप काम करते रहेंगे और आपकी height बढ़ जाएगी तो आप गरत है नेन पूरी होना बहुत ज्यादा जरूरी है हमारी height बढ़ाने के लिए HGH hormones याने की human growth hormones सबसे ज्यादा तब development होते हैं पर सबसे ज्यादा तब काम करते हैं जब हम सो रहे होते हैं इसलिए आप कम से कम एक दिन के अंदर 6-7 घंटे के लिए ज़रूर पूरी करिए ज्यादा से ज्यादा पानी पीजे अच्छी सीजों का सेवन करिए आप चाहें तो अगर आप non-vegetarian है तो फिश का सेवन कर सकते हैं या फिर mutton का सेवन भी कर सकते हैं रोजाना एक एक का सेवन ज़रूर करिए ये आपकी हाइट को बढ़ाने के लिए काफी अच्छा नुसका है सो दोस्तों इस सारी चीजों को कंस्यूम करिए ताकि आपकी हाइट में थोड़े से और इंचिस को आप आड़ कर सकें मेरी ब्यूटी और हेल्ट से डिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेयर और सब्सक्राइब कीजे